केवल 40-50 साल पहले की तो बात है जब ये कहा जाता था ये फूल पत्ती खा के कोई इलाज होता है आज 50 साल के अंदर हम आ गए गो बैक टू हर्बल मेडिसिंस तो भई तब सहीती साइन्स याब सही है देखे मैं सभापती महदय करना चाहूंगा मैं टेक्नॉलजी का विद्यार्थी हूँ तो मैंने देखा है कि पॉलिटिक्स और टेक्नॉलजी में ये संबन्ध है कि आप टेक्नॉलजी का परेडाइम बदल दीजिए पावर का परेडाइम बदल जाता है सेकेंड वर्ड वार के बाद जैसे ही एटम बम अमेरिका के पास आया पावर परेडाइम बिटन से यूरप से शिफ्ट होकर अमेरिका चला गया आज यदि हम फार्मसिटिकल और मेडिसिंस के छेतर में देखे तो पशीमी देशों ने इतनी प्रिगति कर रखी है यदि हम उनके फालोवर बनना चाहेंगे उसी ब्रांच आफ नॉलेज में तो जैसे अमेरिका के FDA ने फेडरल ड्रग अडिमिस्टेशन ने तो हमें दशक लग जाएंगे उनके आसपास पहुँचने में परन्तु यदि हम paradigm shift कर दें वो paradigm shift यह alternative source of medicines जिसमें होमियोपेथी और आईरवेद आते हैं जिनके पास वह आधार है जिनका मूल आधार ही अलग है उन चिकितसा पद्दतियों से और यदि हमने इसमें अपने को सही ढंग से इस्थापित कर लिया तो हमें 80-90 प्रिश्य ची हमारे इस Indian system और उसकी मूल प्रकति अलग है देखिए जितने भी चिकितसा पद्दतियों है वो सब चिकितसा विज्यान है उनसे आप पूछिए कि व्यक्ति स्वस्थ है इसकार्थ क्या हुआ अगर उसको कोई रोग नहीं है तो स्वस्थ है अगर रोग हो जाएगा तो उस के संडक्षन और संवर्धन के लिए उपयुक्त हैं और प्रभावी हैं इसी लिए आप देखें कि बाकी जो western medicinal thoughts हैं वो क्लेमी नहीं करते कि general immunity को बढ़ाने के लिए उनके पास कोई बहुत कुछ है सिवाए multi vitamin और multi minerals को देने के लिए अगर उस प्रकार की चीज़े आज एक भी रहे जिस प्रकार के virus और immunology related खत्रे बढ़ रहे हैं तो अगर हम इसे प्रभावी ढंग से रख पाएं तो समझे यह आयू का विज्ञान आयू के संडक्षन और संबर्धन में एक प्रभावी रोल प्ले कर सकता है अब मैं एक और बात कहना चाहूंगा कि बहुत से लोग यह कहते थे कि साब हमें उसके हिसाब से साइंटिफिक धंग से इन चीजों को आगे रखना चाहिए अब किसे साइंटिफिक कहें उपसाबापदिम हो दे केवल 40-50 साल पहले की तो बात है जब यह कहा जाता था यह फूल पत्ति खा के कोई इलाज होता है रिक्रोसिं आज भी वही हैं आप बदल गए हैं और इस बदलाव को अब हमें विश्व को सिकार करवाने की आवशकता है बजाए इसके कि हम उनके हिसाब से अपनी व्याक्षा करने का प्रयास करें अब मैं एक अन्य उधारन आपके ध्यान में डालना चाहूंगा और शदियों के बार सबसे बड़ी उपलब्धी माना जाता है वेस्ट की सर्जरी सर्जरी का जितना डिटेड आयुर्वेद में उपलब्ध है सुष्रुत साहिता में 180 चैप्टर हैं 1100 डिजीजेज हैं 121 इंस्टूमेंट्स हैं 650 मेडिसिंस हैं जिनिमें एनिमल प्लांट और केमिकल सारे सोर् और 300 से उपर प्रोसीजर्स हैं और इतना ही नहीं शायद कुछ लोगों को सुनने में आठपटा लगे परंतु हडपा सिविलाइशन जिसे आज हम सिंदु सारस्वत सभिता कहते हैं उसके एक्सकेवेशन में सर जान मार्शल ने जो ब्रिटिश टाइम में आर्केलोजिकल स सिविलाइशन सेकेंड मिलिनियम से अविलेबल है और आज भी पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के म्यूजियम में आप जाईए तो पाचवीश सिताब्दी इसापूर के सर्जिकल इंस्टूमेंट रखे हैं और पूर वे लोग सभा अध्यक्ष मीरा कुमार जी जब किया था यह तो मैं सिर्फ यह कहने का प्रयास कर रहा हूं कि जो सरजरी जिसको बहुत बड़ा अचीब्मेंट माना जाता है एक तथ्य और आपके माधिन से सदन के समक्ष रखना चाहूंगा कि लोग कहते हैं प्लास्टिक सरजरी लंडन से निकलने वाली एक बड़ी फेम लंडन में छपी हुई मैगजीन है 1794 और वो लिख रहे हैं भारत के पुणे में 1793 में एक व्यक्तिकी नाक कट गई थी और उस नाक को जोडने की प्रक्रिया उन्होंने देखी आयरवेदिक सिस्टम से और वह सक्सेस्पुली डन यह उन्होंने रिसर्च पेपर पब्लिश किया और बज़ेदार बात यह है कि उन्होंने यह लिखा कि पुणे में जो नाक जोडने वाले थे वो कौन थे कोई बहुत पढ़े लिखे एलिटिस्ट हाई क्लास के नहीं थे उन्होंने लिखा वो कुमार जाती के वेक्ती थी जो आज की डेट में OBC में आता है तो यह द अजिस हमारे आद्व के मिल्सें मैं सब्जेक्ट का वैसे यह वयसे ही तीन सब्जेक्टों के ग्रूप मेंसे एक आई़रुएश क्रशी पाक्षास्त्रा और आज क्रशी Anytime ब्रोण हम यह उनख में जो सभेट हैं aumento आप लेगेแล ऊनम सारी वैलिउस को हम अच्छी तरीके से स हमें बहुत लाब भी लेगी स्रुक्चर मेकनिजम से सरकार लाई है आज इंटेलेक्श्वल प्रॉपर्टी को लेकर बहुत सारे विवाद है यदि या आयरुवेद के ग्रंथ हमारे प्रभावी स्थिती में थे उन्होंने हमें नीम के पेटेंट से हल्दी के पेटेंट से त प्रो एक्टिव होकर कह सकते हैं कि ये सारे पेटेंट हमारे हैं तो ट्रेड रिलेटेड इंटेलेक्श्वल प्रॉपर्टी में भी आप समझ लीजे इसका एक बहुत अच्छा लाब हमें फ्यूचर में मिलने वाला है और अन्तमे में ये कहना चाहूंगा कि बहुत सी ऐसी बहुत सी ऐसी दवाएं हैं जिसकी तरह अगर हम ध्यान दें तो अगर हम केवल उनका साइंटिफिक नाम पढ़ ले तो हमें बहुत कुछ आसानी से समझ में आ जाता है जैसे हिर्दय के लिए अरजुन होता है आप अरजुनारिष्ट और अरजुनासव आपने सुना होगा यदि आपने केवल उसकी बोतल देख ली हो तो उसकी बोतल पे उसका साइंटिफिक नाम क्या लिखा है टर्मिनेलिया अरजुना वो हार्ट के लिए प्रुवेन है और नेम इस टर्मिनेलिया अरजुना तो ये अपने आप में इस बात को दर्शाता है कि जो हम कह रहे थे अब छोटी सी बात कौमन भाशा में तुलसी के लिए होली बेसिल शब्द प्रयोग होता है अब होली शब्द तो अंग्रेजी ने दिया है ना हमने तो नहीं दिया है फिर भी कहीं ने कहीं है स्वीकारोगती है कि इसके अंदर कुछ महत्वपूर्ण चीज है उधारण के यह जिंडिन और वणस्पतियों को हमारे आहां स्वास की द्रिश्टी से और पूझा की दर्श्टी से महत्वपूर्ण माना गया है पीपल का व्रक्षिंग के व्रक्ष को को कोली vik कहते है मगर उसका साइंटिफिक नाम क्या है ? इक्योस रेलिजियोसा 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 तो उन्हीं ने एक बात कहे जाए ने गर्व से कहो हम है किसी दूसरी चीज़ के लिए कहा था वो मत कहिए क्होंकि जब कहा जाए गर्व से कहो हिंदू है तो ठीक नहीं लगता इसलonly गर्व से कहो हैं मगर मैं कहना चाहूँगा आयूरवेद अथरवेद का हिस्सा hé इसलिए मैं कहना चाहूंगा यह जो हमारा ग्यान है यह सिर्फ भारत के लिए नहीं गरीबों के लिए नहीं सबसे एडवांस लेविल पे जो लोग बैटे उनके लिए भी उतना ही प्रभावी है और यह पूरे विश्व को आगे ले जाने की छंता रखता है अमेरिकन काउंसिल आफ जो सरजन्स हैं उन्होंने सुष्षुत को सरजरी का जनक माना है मेलबर्ण में अमेरिका में क्या माना जा रहा हूँ सबको पता है यह पंक्ति कहके बाद समाप्त करूँगा कि जो अटल मेरे वेदों की जोती अमर मेरे वेदों का ज्यान अमर मानव के मन का अंदकार क्या कभी सामने सका ठहर मेरे स्वरनब में गहर गहर सागर के जल में चहर चहर इस कोने से उस कोने तक कर सकते जगती सौरव में आगे झाल झाल